SPN9 news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं anuja. चुनाव आयोग की ओर से 24 घंटे के प्रचार प्रसार पर रोक लगाने के बाद पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी धरने पर बैठ गई हैं। कोलकाता में गांधी मूर्ति के पास ममता बनर्जी धरना कर रही हैं। चुनाव आयोग की यह कार्रवाई ममता बनर्जी के हिंदू मुस्लिम वाले बयान पर की गई है। पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव के प्रचार में ममता बनर्जी ने मुस्लिम वोट को लेकर बयान दिया था। 8 अप्रैल को हुगली में ममता बनर्जी ने चुनावी जनसभा के दौरान मुस्लिम वोटों को नहीं बांटने की बात कही थी। इस पर चुनाव आयोग ने उन पर प्रचार प्रसार करने से रोक दिया है। ममता बनर्जी 12 अप्रैल को रात 8 बजे से 13 अप्रैल तक 8 बजे तक किसी भी चुनाव प्रचार में हिस्सा नहीं ले सकेंगी। चुनाव आयोग की इस कार्रवाई के खिलाफ ममता बनर्जी धरना दे रही हैं। ममता बनर्जी के चुनाव प्रचार पर रोक लगाने के बाद tmc सांसद डेरेक ओब्राय ने लोकतंत्र के लिए काला दिन बताया है। डेरेक ओब्राय ने कहा है कि भाजपा जानती है कि हम चुनाव जीत रहे हैं, इसलिए ममता बनर्जी पर चुनाव आयोग की ओर से कार्रवाई हो रही है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9 news के साथ।